दिपावलित पांची दीन खरीदारी के लिए बहुत शुब है धन्तेरस पर बन रहा है सिद्ध योग नमस्कार मैं हुआ डोक्टर स्रीपति रिपाठी सनातन संस्कृति में कार्तिक मास बहुत महत्तोपूर्ण है कार्तिक मास परवित्यवारों से भरा हुआ है यह मां धन्त ठेरस चठ आदी इसी द्रम्यान आते हैं आपको बता दें कि दिपावली का जो यह पर्व है यह काफी पवित्र है इस द्रम्या धन्तेरस दिपावली चठ आदी पर बहुत ही महत्तोपूर्ण है और यह पर्व मनाते हुए लोगों में बहुत उच्शाह का महल दिखता है दिपावली त्योहारों का शुभारंब धन्तेरस से प्रारंब हो जाता है धन्तेरस 23 तिथी को मनाया जाता है जो की इस वर्स 29 अक्टूबर को है इस साल दिपावली तक 5 दिन खरिदारी के लिए बिहधी शुभ है लोग अपनी शुविधा के अनुशार घर, सोना चांदी बरतन, गाड़ी, जमीन, पीतल का समान, इलेक्ट्रोनिक समान, आदिकी खरिदारी चाहे तो कर सकते हैं धन्तेरस के दिन सिद्ध योग बन रहा है इस योग में खरिदारी अती लामकारी होगी साथ ही इस दिन धार्मिक अनुश्ठान करना मंगलकारी सिद्ध होता है धन्त आदि खरिद सकते हैं ऐसी माननेता है कि इस देने किस भी चीज के खरिदारी करते हैं उसमें पांसगुरा की बिद्ध होती है आपको बता दें कि 28 अक्टूबर इस शाल जो है रंभा एकाथी सिद्ध योग में मनाई जाएगी इस दिन से मालक्ष्मी का आवाहन सुरू कुषण मवेशी उपकरण तामबे की बस्तू इलेक्ट्रोनिक समान उपकरण आदि खरिदना शुभ होगा खास कर 29 अक्टूबर इस दिन धन 13 और धनोवंतरी जयनती मनाई जाएगी इस दिन सिद्ध योग का संजोग भी बन्दा है जिसे अबूच मुहुर्त कहा जाता है इसमें सोना, चांदी का सिक्का, लक्ष्मी और गनेश, भगवान की मूर्ती, बरतन, जाडू, घरेलू शमाय, दिया, वाहन, मिट्टी के बरतन खरिदना, ब्यापार, शुरू करना यह सब बहुत शुफ फलवर्दक होगा 30 अक्टूबर दिपावली से एक दिन पहले हनुमंत जैनती का सुरुष संजोग बन रहा है, इस दिन बैदृति योग का संजोग बन रहा है, इस योग में ग्रिह उपयोगी समान के साथ अन्य उपयोगी समान भी खरीच सकते हैं, खरिदाली करना लाफदायक शिद्ध 31 अक्टूबर दिपावली इसी दिन है, इस दिन पृति योग बन रहा है, इस योग में खरिदारी करना बहुत ही लाफ़कारी होगा, इस दिन पूर्जन सामगरी, बस्त्र, शुब मुहुर्त में भगवान गणेश और माता लक्ष्मी का पूजन करने से सुख, बैभाव, संपत्ती यस की प्राप्ती होती है,